Next lecture is about income tax department. I am quite sure ये आपके सिलेबस में नहीं है, इंटरमीडिएट के फाइनल के बच्चे हो तो डेफिनेटली आपके सिलेबस में यही आता है। लेकिन Income Tax Department का आपको नॉलेज होना चाहिए। क्यों नॉलेज, नॉलेज होना चाहिए? क्योंकि आपको कभी भी Income Tax Department से कोई भी लेटर आता है या कोई भी नोटिस आती है तो आपको पता होना चाहिए इसकी अथॉरिटी क्या है। तो ज़्यादा डिटेल में तो नहीं, लेकिन मोटा मोटी मैं आपको बताना चाहूँगा। Income Tax जो होता है वो CentralGovernment का ही डिपार्टमेंट है, मतलब स्टेट गवर्नमेंट के पास पावर नहीं है Income Tax Department लगाने का। तो मुंबई में भी जो Income Tax Department होगा वो CentralGovernment की बिल्डिंग है और वहां पे जो भी लोग काम करते हैं वो CentralGovernment के ऑफिसर्स हैं। अच्छा, जब CentralGovernment में बात करता हूं तो it is the combination of different ministries, ministry of company law, ministry of external affairs, ministry of corporate affairs. तो ये यहाँ पे बहुत सारी ministry, ministry of railway, home ministry. तो कौन सी मिनिस्ट्री Income Tax के रिलेटेड के मैटर हैंडल करेगी सर? तो Ministry of Finance, ठीक है ना। और Ministry of Finance जो होती है, ठीक है ना, आप यहाँ पे समझो, Ministry of Finance में जो लोग काम करते हैं या Ministry of Finance में जो भी ऑफिसर्स होते हैं वो रिपोर्ट करते हैं फाइनेंस मिनिस्टर को। और आज की तारीख में फाइनेंस मिनिस्टर अपने सब, सब लोगों की फेवरेट निर्मला सीतारमन आंटी, ठीक है ना। तो निर्मला जी जो है वो हमारी फाइनेंस मिनिस्टर है। अब वो क्या करती है, वो सारे डिपार्टमेंट को मैनेज करना उनका काम है, उनका बहुत बड़ा रिस्पॉन्सिबिलिटी है। तो उन्होंने क्या किया, Ministry of Finance को फर्दर पांच छह डिवीजन में डिवाइड किया हुआ है। तो वहां पे डिपार्टमेंट ऑफ एक्सपेंडिचर है, डिपार्टमेंट ऑफ सर्विलियंस है, Department of Revenue है। तो हमें जो कंसर्न डिपार्टमेंट है Ministry of Finance में का, वो है Department of Revenue, डीओआर, ठीक है ना, इसको हम डीओआर बोलते हैं, department of revenue. Department of revenue के जो हेड होते हैं उनको रेवेन्यू सेक्रेटरी बोला जाता है। मिस्टर बजाज करके आपने अभी रिसेंटली उनका अगर कोई एक स्टेटमेंट वगैरह सुना होगा तो he is the revenue secretary for the current date. तो CentralGovernment है, CentralGovernment के नीचे Ministry of Finance होता है, Ministry of Finance के नीचे Department of Revenue होता है, और Department of Revenue के नीचे दो मेन बोर्ड काम करते हैं जिनका नाम है सीबीडीटी और सीबीआईसी। सीबीआईसी की बात नहीं करूंगा क्योंकि indirect tax की बात नहीं चालू है, सीबीडीटी की बात जरूर करूंगा। ये एक कमेटी होती है जहां पे कुछ लोग होते हैं, ठीक है ना, यहाँ पे कुछ सीनियर लोग होते हैं जिन्होंने पच्चीस पच्चीस तीस तीस साल गवर्नमेंट के लिए काम किया है। Very senior people who are sitting here, और इनके हाथ में मोटा मोटी डिसीजंस होती है कि इंडिया में Income Tax में अभी नई नई चीजें क्या करनी है। और these are the fathers और administrative of income tax department, ये पूरे डिपार्टमेंट को यही लोग कंट्रोल करते हैं। अब डिपार्टमेंट जो है ना तीन विंग में डिवाइड है, assessment wing, investigation wing and एक अलग से विंग होता है अपील विंग, ठीक है ना। तो अपील विंग के बारे में मैंने यहाँ पे ज्यादा लिखा नहीं है, लेकिन मैंने आपको बता ही दिया अपील विंग में क्या क्या रहता है। सीआईटी होता है, सीआईटी अपील होता है, उसके बाद आईटीएटी होता है, और आईटीएटी के बाद तो मैंने बता ही दिया डायरेक्टली हाई कोर्ट और सुप्रीम कोर्ट आपको जाना पड़ेगा। तो यहाँ पे हम अपील की बात नहीं करेंगे, लेकिन हाँ डिपार्टमेंट में दो टाइप की विंग होती है, असेसमेंट विंग और इन्वेस्टिगेटिंग विंग। ये इन्वेस्टिगेटिंग विंग वाले जो होते हैं ना, ये इनकम टैक्स ऑफिसर के जैसे दिखते नहीं है, ये लोग ऑर्डिनरी होते हैं। आपने वो फैमिली मैन वगैरह जैसा सीरीज देखा होगा, तो वहां पे कैसे वो ऑफिसर नॉर्मल कपड़े पे ही रहते हैं, पुलिस के कपड़े पे नहीं रहते, बट वो लोग बहुत शार्प काम करते हैं, वो लोग बैकडोर्स में काम करते हैं, उनका काम ही होता है चीज़ों को ढूंढना। तो आगे जाके आर्टिकलशिप में आपको कभी पता चलेगा ना कि आप किसी कंपनी का ऑडिट कर रहे हैं, वहां पे झोल वगैरह हो रहा है, तो ट्रेन बस में उसको डिस्कस मत करो अपने दोस्तों के साथ। You never know, आपके बाजू में जो खड़ा है वो इन्वेस्टिगे-, इन्वेस्टिगेशन विंग का एक ऑफिसर खड़ा है और आपके डिस्कशन से बेचारे ने जाके इन्वेस्टिगेट किया और उसको सच में कुछ मिल गया, और अगर मैटर बहुत ही सीरियस होगा, पता चला आपको स्टेशन से उतर के आपको ही लेके जा रहा है। हाँ, तो इसलिए सीक्रेसी करके एक बात होती है, क्योंकि आर्टिकलशिप में you will be coming, uh, you will be knowing many things about many people, तो you are not suppose to disclose that openly because it is highly secretive data. Income tax is a very personal matter. तो ये इन्वेस्टिगेशन वाले लोग होते हैं, इनको हम डायरेक्टर्स के नाम से जानते हैं। They are known as the directors, principal directors general, principal PGD, मतलब इनका फुल फॉर्म क्या है, principal director general of income tax, director general of income tax, principal director of income tax, director of income tax, additional director of income tax, joint director of income tax, assistant director and deputy directors. तो डायरेक्टर करके अगर वर्ड आता है किसी भी ऑफिसर के पीछे, तो आप समझो कि वो बाप ऑफिसर है, वो इन्वेस्टिगेटिंग विंग का ऑफिसर है, वो असेसमेंट विंग का नहीं है। वो असेसर से इंटरेक्ट करने के लिए, बातें करने के लिए, गप्पे लड़ाने के लिए वहां पे नहीं बैठा है, वो बैंड बजाने के लिए बैठा है। तो आपको कभी भी किसी भी डायरेक्टर डिपार्टमेंट से अगर नोटिस आया हुआ है, समझो कि उन्होंने आपको पकड़ लिया है, ठीक है ना। लेकिन असेसमेंट विंग भी हमारे यहाँ पे होती है। असेसमेंट विंग में सबसे छोटे ऑफिसर से अगर मैं चालू करता हूं रिवर्स, तो सबसे छोटा ऑफिसर जो होता है उसको हम टीआरओ बोलते हैं, टैक्स रिकवरी ऑफिसर। अगर आप डिफॉल्ट करोगे तो आपके घर पे जो टैक्स लेने आएगा वो आएगा T-, TRO, tax recovery officer. उसके ऊपर जो ऑफिसर होता है उसको हम इंस्पेक्टर बोलते हैं, जो थोड़ा सीनियर ऑफिसर होता है। इंस्पेक्टर जो होता है वो हमेशा आईटीओ को असिस्ट करता है। ITO are the real income tax officer, क्योंकि इनका नाम ही है इनकम टैक्स ऑफिसर्स। लेकिन क्योंकि इनको कंट्रोल करने के लिए हमें उनके सीनियर्स बनाने पड़ेंगे, तो यहाँ पे हमें असिस्टेंट कमिश्नर और डेप्यूटी कमिश्नर लगाए जाते हैं। असिस्टेंट कमिश्नर और डेप्यूटी कमिश्नर्स के सारे पावर इंटर एक्सचेंजेबल होते हैं। एक्चुअली देखने जाएंगे तो डेप्यूटी कमिश्नर थोड़ा सीनियर होता है, असिस्टेंट कमिश्नर थोड़ा जूनियर होता है, लेकिन उनके पावर जो इनकम टैक्स में सेम है, तो हम उनको स्लैश करके हमेशा रखते हैं कि एसी ने भी साइन किया तभी भी चलेगा, डीसी ने साइन किया तभी भी चलेगा। इन दोनों का जो सीनियर होता है वो होता है ज्वाइंट कमिश्नर, जिसको हम प्यार से जेसी बोलते हैं, ठीक है ना। ज्वाइंट कमिश्नर के ऊपर कभी-कभी एडिशनल कमिश्नर हो भी सकता है, एडिशनल कमिश्नर नहीं भी हो सकता, तो ये कंटिंजेंट पोस्ट है, लेकिन हो भी सकता है। अगर होगा तो additional commissioner is a senior than joint commissioner. आप समझो, जो बाप होता है इनकम टैक्स का, बाप हम जिसको बोलते हैं, जिसके हाथ में सारे कंट्रोल होते हैं, जो सबसे सीनियर माना जाता है एक्चुअली, जो काम करता है वो होता है कमिश्नर ऑफ इनकम टैक्स, प्यार से हम इसको सीआईटी बोलते हैं। अब सीआईटी, सीआईटी में भी सीनियर जूनियर का फाइट चलता रहता है कि मैं इतने साल से काम कर रहा हूं, अभी ये नया सीआईटी है, तो उसमें से किसी एक को अगर प्रमोट करना है तो क्या प्रमोट करोगे? तो 2016 में वो लोग ने और एक पोजीशन बनाया कि प्रिंसिपल में भी जो कम-, कमिश्नर्स में जो भी प्रिंस, जो सीनियर होगा उसको हम प्रिंसिपल कमिश्नर बोलेंगे। Again I am telling you, principal commissioner of income tax और कमिश्नर ऑफ इनकम टैक्स का पावर सेम है, खाली इनका पगार शायद थोड़ा ज्यादा हो सकता है, इनकी जो मार्केट में वहां पे जो उनका स्टेटस है, उनके डिपार्टमेंट में जो स्टेटस है वो थोड़ा सीनियरिटी का होता है एज वाइज, लेकिन पावर वाइज अगर हम बात करेंगे तो जो पावर कमिश्नर के पास है वही पावर प्रिंसिपल कमिश्नर के पास है, क्योंकि दोनों भी कमिश्नर ही है। अब ये तो हो गए बाप लोग, मतलब पप्पा लोग। पप्पा लोग के ऊपर होते दादा लोग, जो काम नहीं करते लेकिन सबके ऊपर ध्यान जरूर रखते हैं, वो हो गए दादाजी। और दादाजी को हम बोलते हैं chief commissioner of income tax. और chief commissioner of income tax में जो सीनियर होते हैं, सीनियर्स के भी सीनियर, उनको प्रिंसिपल चीफ बोला जाता है। तो सबसे सीनियर ऑफिसर कौन? Principal chief commissioner. उससे छोटा ऑफिसर कौन? Chief commissioner. Chief commissioner के नीचे कौन? Principal commissioner. प्रिंसिपल कमिश्नर के नीचे कौन? कमिश्नर। कमिश्नर के नीचे additional commissioner, joint commissioner, joint commissioner के आगे एसीडीसी और एसीडीसी के नीचे आईटीओ। अब आप बोलोगे सर ये सब आप हमें बता क्यों रहे हो? क्योंकि तुमने एक वर्ड बिल्कुल सुना होगा इनकम टैक्स में कि सर एओ करके कुछ तो होता है। एओ मतलब क्या होता है? असेसिंग ऑफिसर। अब असेसिंग ऑफिसर करके Income Tax Department में किधर भी पोजीशन नहीं है। आपको मैंने सारे ऑफिसर दिखा दिए, लेकिन इधर किधर भी ऑफिसर को, हम किसी भी ऑफिसर को मैंने एओ नहीं बोला, because AO is not a officer, it's a group of officers जिनको हम प्यार से इन कंबाइन बोलते हैं असेसिंग ऑफिसर, जो आपका रिटर्न क्रॉस चेक करते हैं। आप जब रिटर्न भरते हो तो आपका रिटर्न यहां पे जहां पे क्रॉस चेक किया जाता है उन ऑफिसर्स को हम असेसिंग ऑफिसर्स बोलते हैं। और वो जो पावर जो है वो इन लोगों के पावर से जनरली एओ का मतलब होता है, और ये एमसीक्यू में पक्का आ सकता है, तो आपको पता होना चाहिए असेसिंग ऑफिसर कौन है। एसी, डीसी, एडी, डीडी, आईटीओ मतलब कौन sir? Additional commissioner, deputy commissioner, additional director, sorry sorry assistant commissioner, deputy commissioner, additional director, deputy director और आईटीओ, ठीक है ना। ये जो लोग हैं यहां से, यहां पे आप ध्यान दो, मैं यहां पे आपको चार्ट में बता देता हूं यहां पे कौन से लोगों की बात की मैंने। मैंने इन लोगों की बात की, मैंने इन लोगों की बात की, ठीक है ना, और इसके बाजू वाले इन दोनों की बात की। तो ये एसी, डीसी, एडी, डीडी, ये चार लोग सीनियर लोग हो गए, और आईटीओ, ये पांच ऑफिसर्स को मिलकर हम बोलते हैं एओ। कभी-कभी वर्कलोड बहुत ज्यादा होता है तो सीबीडीटी के पास पावर है कि वो एडिशनल कमिश्नर या एडिशनल डायरेक्टर को या ज्वाइंट कमिश्नर और ज्वाइंट डायरेक्टर को भी, ज्वाइंट कमिश्नर और ज्वाइंट डायरेक्टर को भी वो क्या कर देती है, नोटिफाई कर देती है कि भैया आपको भी एओ के जैसे काम करना है। क्योंकि कभी-कभी कंपनीज भी बड़ी होती है, जैसे रिलायंस हो गया, टाटा हो गया, जेएसडब्ल्यू हो गया, इनके कैपेसिटी में नहीं आता वो मैटर, तो वो मैटर्स को स्पेशल एओ की रिक्वायरमेंट होती है। वो सीबीडीटी जब डायरेक्ट करेगी, directed by CBDT in circular, तभी जाके वो लोग एक्ट करेंगे एज एओ। चलो ठीक है, आपको जो काम का था मैंने बता दिया। This is my income tax department, और इसके आगे की कॉन्सेप्ट्स हम नेक्स्ट लेक्चर में करेंगे।